हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Cybotech Education Group में। पिछले तीन वीडियोस में मैंने सिंपल वे में ऑड इवन नंबर को पहचानने का प्रोग्राम बताया, जिसमें मैंने पहले वाले वीडियो सेशन में मैंने यूज़ किया इफ़ स्टेटमेंट का, दूसरे वाले वीडियो सेशन में मैंने कंडीशनल ऑपरेटर का यूज़ करके सेम चीज़ को, सेम प्रॉब्लम को सॉल्व किया, और तीसरे वीडियो सेशन में मैंने स्विच केस का इस्तेमाल किया। आज के वीडियो सेशन में मैं फंक्शन बना के सेम प्रॉब्लम डिस्कस करने जा रहा हूँ। जो देखिए बेसिक कॉन्सेप्ट है किसी भी इवन नंबर का, अगर कोई नंबर जो कि नम में है अगर वो इवन है तो इसका मतलब है कि उसके वैल्यू में जब आप दो से डिवीज़न ऑपरेशन परफॉर्म करेंगे तो रिमाइंडर जो है वो ज़ीरो आएगा। ये बेसिक कॉन्सेप्ट है, मैंने हर वीडियो में ये कॉन्सेप्ट डिस्कस किया, किया है। सिमिलरली अगर नम का वैल्यू, नम में जो भी वैल्यू होगा, जो भी नंबर, जो भी इंटीजर होगा, अगर वो ऑड होगा ना, वो ऑड तभी होगा जब आप उसके वैल्यू में दो से अगर डिवीज़न ऑपरेशन परफॉर्म करेंगे तो जो रिमाइंडर है वो ज़ीरो नहीं बचेगा। मतलब कि आप कह सकते हैं कि नम के वैल्यू में अगर आप दो से डिवीज़न करेंगे तो रिमाइंडर जो है ना वो एक बचेगा। तो आइए देखते हैं कैसे ये फंक्शन के थ्रू हम लोग करते हैं। ये फंक्शन के थ्रू पहला पार्ट है वीडियो का, जिसमें मैं जो फंक्शन बनाऊंगा उसका रिटर्न टाइप नहीं होगा, मतलब कि वॉइड रिटर्न टाइप से मैं इस फंक्शन को बनाने जा रहा हूं। बहुत ध्यान से वीडियो के आखिर तक बने रहें, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें ताकि टोटल कॉन्सेप्ट आप लोगों को बिल्कुल आप लोगों का क्लियर हो जाए। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ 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 चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल बटन को भी दबा दें ताकि जो भी वीडियो मैं अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए देखते हैं कैसे ये प्रॉब्लम सॉल्व होगा। देखिए सबसे पहला काम तो ये है कि मैं यहाँ पे इंक्लूड कर दे रहा हूँ जो बेसिक हेडर फाइल है S T D I O dot H उसको, और नॉर्मल वे में मैं एक फंक्शन बना रहा हूँ मेन। यहाँ पे मैंने सपोज नम नाम का एक वेरिएबल लिया जिसमें मैं इंटीजर का इनपुट लूँगा। मैंने मैसेज दिया प्रिंटफ से इंटर एनी इंटीजर, और स्कैनएफ फंक्शन के मदद से परसेंट डी या परसेंट आई फॉर्मेट स्पेसिफायर का यूज़ करके मैंने वो इनपुट जो है ना नम नाम के वेरिएबल में जो मैंने ऑलरेडी डिक्लेयर किया है उसमें मैंने रख दिया। अब मैं ये चाह रहा हूं कि ऑड है या इवन है, इसके लिए मैं एक फंक्शन बना रहा हूं ऑड अंडरस्कोर इवन, जिसमें मैं नम को पास कर दे रहा हूं। यहां से नम का वैल्यू पास हो रहा है। निश्चित रूप से ये जो फंक्शन है ना ये पास बाय वैल्यू मैकेनिज्म से बना हुआ फंक्शन है। अब ये नम का वैल्यू, ये जो कि यहाँ पे नम जो है एक्चुअल आर्गुमेंट है, ये नम का वैल्यू ऑड अंडरस्कोर इवन नाम के फंक्शन में जाना चाहिए। तो चलिए मेन के ऊपर मैं वॉइड ऑड अंडरस्कोर इवन नाम का फंक्शन बना रहा हूँ। यहाँ पे मैं I N T type x रख ले रहा हूँ ताकि वो नम का वैल्यू रख सके। यहाँ पे एक्स जो है ना, यहाँ पे एक्स जो है वो डमी आर्गुमेंट कहलाएगा, डमी आर्गुमेंट या फॉर्मल आर्गुमेंट कहलाएगा। ओके, तो अब जो है, जो भी x में वैल्यू आया नम के थ्रू, नम का कॉपी ही आया होगा। अब मैं उसको चेक करता हूं। यहां पे भी अब देखिए तीन तरीके से मैं बता रहा हूं, बहुत ध्यान से समझिएगा इस बात को, वीडियो के बिल्कुल आखिर तक आप लोग बने रहेंगे, बहुत ध्यान से समझिएगा। वे नंबर वन, अगर x में जो वैल्यू आया ना, अगर उसमें दो से डिवीजन ऑपरेशन करने पे रिमाइंडर क्या बचे, जीरो बचे, तो भाई प्रिंट कर दो कि नम का, नम नहीं सॉरी, नम का वैल्यू तो x में आ गया, x का जो वैल्यू है ना इज एन इवन इंटीजर, यहां पे कॉमा के बाद मैंने x दे दिया, ओके। अदरवाइज मतलब नहीं तो, नहीं तो ऐसा करो भाई कि जीरो तो बचा नहीं, तो इसका मतलब है कि जो नंबर है ना वो आपका ऑड इंटीजर है, इज एन ऑड इंटीजर, ऐसा देके आप कॉमा x दे देते हैं। अब देखिए इसको हम लोग एग्जीक्यूट करा के एक बार चेक करते हैं कि ये सही से काम कर भी रहा है या नहीं। तो ये एग्जीक्यूशन स्टार्ट होता है। यहाँ पे ये देखिए एक सेमी कोलोन बाय मिस्टेक जो है वहाँ पे छूट गया था, कोई बात नहीं, दोबारा मैंने कंपाइल और रन करवा लेता हूँ। अब देखिए सपोज मैंने 123 डाला, तो अब देखेंगे आप कि ये 123 के बारे में बता रहा है कि 123 इज एन ऑड इंटीजर, ये आउटपुट विंडो में साफ साफ दिख रहा है। चलिए एक इवन इंटीजर हम लोग डालते हैं, इस बार रन करवाते हैं दोबारा। कोई भी एक इवन इंटीजर मान लिया 1028 हमने डाल दिया, तो देखिए ये बता रहा है कि 1028 जो है ना वो एक इवन इंटीजर है। यहाँ पे गौर करने वाली बात यह है कि ये जो फंक्शनल ब्लॉक है मेरा ये वाला, यहाँ मैंने इफ यूज किया। आप लोग इसका स्नैपशॉट लेके रख लेंगे, स्क्रीनशॉट ले लेंगे। अब मैं क्या कर रहा हूं कि इसको मैं टर्नरी ऑपरेटर से बना रहा हूं, ओके। मैं यहाँ पे चेक करता हूं कि अगर x के वैल्यू में दो से डिवीजन ऑपरेशन परफॉर्म करने पे रिमाइंडर जीरो बचे तो भाई आप प्रिंट कर दो कि वो जो मेरा नंबर है ना वो इवन है, अदरवाइज नहीं तो, नहीं तो भाई प्रिंट कर दो कि वो जो मेरा नंबर है वो ऑड इंटीजर है, ओके। ये नो रिटर्न टाइप में ही जो है ना, मैंने पहला वाला एग्जांपल जो अभी दिया अभी जस्ट इसके पहले, उसमें मैंने इफ स्टेटमेंट का यूज किया, इसमें मैं कंडीशनल ऑपरेटर का यूज कर रहा हूं। चलिए मैं इसको भी कंपाइल एंड रन करके देख लेता हूं। कोई भी एक ऑड नंबर मैं डालता हूं, बता रहा है कि ऑड इंटीजर है, बहुत अच्छी बात है। दोबारा मैं कोई इवन इंटीजर डालता हूं लाइक 124, देखिए इवन इंटीजर है, ये भी काम कर रहा है। सिमिलरली अब यहां पे अगर मैं स्विच का यूज करूं, मेरा अपना क्या थिंकिंग है ना, मैं अभी इस वीडियो सेशन में मैं चाह रहा हूं ना कि मैं अगर नो रिटर्न टाइप के साथ फंक्शन बता रहा हूं तो उसमें मैं तीनों स्टेटमेंट को एक्सप्लेन कर दूं। तो स्विच में मैंने लगा दिया एक्स परसेंट टू, अब यहाँ पे मैं देखता हूँ केस, अगर इसका रिटर्न वैल्यू ज़ीरो आ रहा है ना, इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि अगर x परसेंट टू का जो रिजल्ट है ना that is equal to zero, तो ऐसा होने का मतलब क्या होता है? ऐसा होने का मतलब है कि जो नंबर है ना वो इवन है। तो मैं यहाँ पे डाल दे, दे रहा हूँ कि जो आपका नंबर है is an even integer, okay, comma x, और ब्रेक लगा देता हूं। नहीं ब्रेक लगाने से क्या होगा कि अगले केस में चला जाएगा। केस वन मतलब इसका है कि अगर x परसेंट टू का जो रिजल्ट है ना, अगर ये एक है, मतलब कि निश्चित रूप से वो इंटीजर इवन होगा। Printf percent d is an odd integer, चूंकि रिमाइंडर जो है वो आपका वन बच रहा है, जीरो नहीं वन बच रहा है, मतलब वन बच रहा है। चूंकि ये केस लास्ट है तो यहाँ पे मैं ब्रेक दूं या नहीं दूं चलेगा, चलिए मैं दे देता हूं, लेकिन कमेंट लाइन में मैं लिख दे रहा हूं कि it is an optional part, आप इसको दे भी सकते हैं और नहीं भी दे सकते हैं। अब इसको मैं एग्जीक्यूट करा के दिखा रहा हूं। देखिए कोई भी एक ऑड नंबर मैं डालता हूं 1269, देखिए 1269 is an odd integer, simple way में ये बता रहा है। ओके, अब कोई इवन इंटीजर मैं फीड करता हूं लाइक 998, तो बता रहा है कि ये जो है ना एक इवन इंटीजर है। तो इस तरह से आप लोगों ने इस वीडियो सेशन में जाना कि कैसे आप ये फंक्शन बना सकते हैं। एक फंक्शन आप बना सकते हैं जिसमें आप इफ का यूज़ करके या कंडीशनल ऑपरेटर का यूज़ करके या फिर स्विच केस का यूज़ करके आप ऑड इवन को निकाल सकते हैं। एक चीज़ मैं यहाँ पे बहुत ध्यान से अभी और थोड़ा सा चीज़ देखेंगे, अगर इस वाले सेशन सेक्शन को मैं यहां से हटा दूं, मैं इस वाले सेशन को सेक्शन को यहां से मैं हटा देना चाह रहा हूं, ठीक है, मैंने कट कर लिया। कट करके अगर इस चीज को मैं नीचे पेस्ट कर दूं तो अब आप देखेंगे जब आप रन करवाएंगे तो देखिए क्या होता है, चूंकि आपका जो फंक्शन है ना उसका डेफिनेशन नीचे है, तो ये फंक्शन कॉलिंग सेक्शन के नीचे आ गया है ना। तो आपको प्रोटोटाइप डिक्लेरेशन का यूज करना होगा, आपको ऊपर बताना होगा कि एक फंक्शन आपको फ्यूचर में मिलने जा रहा है जिसका नाम ऑड अंडरस्कोर इवन है और जिसमें एक आईएनटी पैरामीटर पास हो रहा है। ये क्या कहलाता है? ये कहलाता है प्रोटोटाइप डिक्लेरेशन। ओके, ऐसा कर देने से अभी जो ये एग्जीक्यूट नहीं हो रहा था, अब आप देखिए कंपाइल एंड रन करवाइए, ये एग्जीक्यूट हो गया। आप कोई एक इंटीजर डालिए, अगर आपने इवन डाला तो वो इवन बताएगा और अगर आप ऑड इंटीजर डालेंगे तो वो ऑड बताएगा। तो इस तरह से आप लोगों ने प्रोटोटाइप डिक्लेरेशन भी सीख लिया, जहां प्रोटोटाइप डिक्लेरेशन किसी भी फंक्शन का एडवांस्ड डिक्लेरेशन है डेफिनेशन आप कॉलिंग सेक्शन के बाद में आपने रखा है। ओके, तो उम्मीद है कि ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई हो। अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें। अगर कहीं कोई प्रॉब्लम है तो कमेंट में आप सॉल्यूशन के बारे में पूछ सकते हैं। कोई टॉपिक अगर आप लोगों को लगता है कि वो टॉपिक पे मुझे वीडियो बनाना चाहिए तो आप वो टॉपिक भी कमेंट सेक्शन में डाल सकते हैं। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ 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 चैनल को सब्सक्राइब कर दे, बेल बटन दबा दे। उम्मीद है ये वीडियो पसंद आया होगा। Thanks, thanks for watching, thanks a lot.